नमस्कार दोस्तों मैं डोक्टर रावज चौधरी आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल ये शॉमेपेथिक सेंटर जोद्पर में हार्दिक स्वागत करते हूं दोस्तों आज हम डोक्टर सुसलर की 12 टिशू रेमेडीज में से एक बायोकेमिक सॉल्ट कालिफोस के बारे में बात करेंगे दोस्तों इस वीडियो के लास्ट में आपको ये भी बताऊंगा कि अगर आपका कोई परसनल कुश्चन है कोई बीमारी या होमेपेथिक मेडिसन स्ट्रीटमेंट के बारे में आप मुझसे कुश्चन पूसना चाहते हैं तो कैसे पूछ सकते हैं या किस परकार आप मुझस और रिजल्ट से वहाँ काम आती है लेकिन आप ये भी जानते हैं कि होमेपेथिक के अंदर हर मेडिसन कुछ बीमारी की स्पेसिफिक होती है जहांपर वह बहुत अच्छे रिजल्स देती है या वो बीमारी है तो वहाँ पर मेडिसन जरूर की यूज की जानी चाहिए जिस दोस्तों ऐसा क्यों इसका भी एक कारण है जैसा मैंने बताया है कि यह एक बायो कैमिक सॉल्ट है डोक्टर सुसलर की 12 टिशू रेमेडीज में से एक है दोस्तों जो कालिफोस है इसके लिए बैसिकली क्या है कि हमारी जो ब्रेन और नर्व सेल्स है उसका यह एक आजाएगी और ऐसा माना जाता है कि अगर हमारे नर्वस सिस्टम के अंदर कहीं भी कालिफोस की कमी हो रही है तो उसके कारण हमारे सरीर के अंदर बहुत सी जो सिम्टम्स है वो आने लगते हैं जिसको बीमारियों का नाम देने लगते हैं दोस्तों अब हम बात करते हैं कि हमारे सरीर के अंदर brain में ऐसे कौन-कौन से symptoms आएंगे या ऐसी कौन सी बिमारी आएगी जो में हमारे body के अंदर कालिफोस की कमी हो जाए ता हमें देखने को मिलती है दोस्तों सबसे पहलें बात करें depression की आप जानते हैं यह बहुत एक common बिमारी होगी और टेजी से बढ़ती जा रही है तो अगर कोई depression से परेसान है यानि अगर उनको अवसाद है निरासा है तो यह उसकी बहुत अच्छी medicine है दोस्तों next है insomnia sleeplessness यानि वो लोग जिनकी नींद ढंग से नहीं आती जिनको नींद टाइम से नहीं आती है विस्तर में चलेगे तो बहुत देर तक सो नहीं पा रहे है या अगर नींद आ गई तो सुबह जल्दी जग जाएंगे तो इस तरह से उनकी अगर नींद के अंदर मालो हो भी गई तो उसके बाद अपने आपको refresh नहीं फील करेंगे अगर इस तरह की disturbed sleep है आपकी किसी भी परकार तो उसके अंदर कालिफोस जरूर यूज की जाने जीब दोस्तों नेक्स होता है Somnambulism यानि बहुत से लोगों गंदरी देखा जाता है कि जो रात में सोते हैं तो उनको पता ही नी चलता और नीम में उट जाते हैं और उट के और चलने फिरने लग जाते हैं अपने रूम में आस पास में और घर में कई वारे दूदर गोमने भी अगर इस तरह का mental disorder है तो वहां भी कालिफोस बहुत अच्छे आपको results देगी दोस्तों next है anxiety या stress आप जानते हैं anxiety या stress में क्या होता है कि बहुत ज़्यादा चिंता मानसिक तनाव या आप कह सकते हैं कि बहुत ज़्यादा जिनको tension रहने लगती है उसके अंदर कालिफोस बहुत अच्छी medicine है दोस्तों next है किसी भी तरह का डर बने रहे ना बहुत से लोग आप देखेंगे कि वो हर समय एक तरह के डर में रहेंगे उनको fear रहेगा कही बारे और अक्सर ये डर जो होता है जूटा होता है मतलब एक false डर सक्कीपन सा एक मन में बना रहता है कही बात पर रोने लग जाएंगे उनको रोना जल्दी आएगा ऐसे questions के अंदर एकर आप काली force यूज करते है तो आपको बहुत अच्छे results देखने को मिलेंगे दोस्तों वो लोग जिन में loss of memory है यानि वो लोग जो कि यादास्त जिनकी कमजोर हो गई अगर वो कुछ पढ़त यादास्त बहुत कमजोर हो गई है तो वहां हमें काली force जरूर यूज करनी चाहिए दोस्तों इसी तरह से जो old days होती है तो naturally age एक normal process होता है कि जैसे जैसे हमारी age बढ़ती है और old days के अंदर हमारे body के सारी जो cells हैं या cells हैं उनमें weakness आने लगती है तो उस time भी हमारे जो nerve cells ह उनके अंदर काली force की deficiency होने लगती है कमी होने लगती है जिससे जो आप कह सकते हो कि बुड़ापे के अंदर होने वाली अगर यादास्त की कमजोरी है या अगर मांसिक रूप से कमजोरी महसूस कर रहे हैं तो वहां पर यह हमें जरूर यूज करनी चाहिए इसी तरह से वो लोग जो की बहुत ज़्यादा mental work करते हैं इस्टुडेंट्स हो सकते हैं डोक्टर्स हो सकते हैं इंजिनियर्स हो सकते हैं और भी कोई भी आदमी जिसका कि हैर टाइम मांसिक काम ज़्यादा करता है उसके कारण अगरू को मांसिक ठकावट रहने लगी जिसको brain fact भी कहते है साइन्स की वर्ड के अंदर तो ये उसकी बहुत अच्छी medicine है दोस्तों वो लोग जिनका mood अच्छा नहीं रहता है हर टाइम जिनको थोड़ा गुसा जल्दी आता है चिर्चिड़ापन क्योंकि एक normal condition नहीं है यानि कुछ न कुछ तो गड़बड़े इसलिए आप चिर्च चिर्चिड़े हो जाते हो तो अगर इस तरह की condition है चिर्चिड़ापन आ रहा है loose temper है आपका mood अच्छा नहीं रहता mood swings हो रहे तो वहां भी कालिफो से एक बहुत अच्छी medicine आपके लिए है दोस्तों इसी तरह से वो लोग जिनको गुसा ज्यादा आता है या वो लोग जिन को किसी भी कारण का मान सी कोई दुख है mental shock वहा जिसके कारण की हो हर टाइम दुख ही रहने लगे mood ही हर टाइम मतलब down रह रहा है low feel कर रहे हैं तो वहां पर कालिफो से एक बहुत अच्छी medicine है दोस्तों ये बच्चों के लिए भी बहुत अच्छी medicine है वो बच्चे जैसे म माइग्रेन के अंदर कुछ ना कुछ ऐसा चल रहा होता है जो उनको night में सोने नहीं देता और वो एकदम ड़ाता है उनको नीन में और बच्चे एकदम डर के जाग जाएंगे तो वो बच्चे जिनकी इस तरह की history रही है कि नीन के अंदर डर के जाग रहे हैं तो वहां पर भी बहुत अच्छी medicine है माइग्रेन आप जानते हैं कि सिर्दर जिसके अंदर routine के अंदर आदा सिर्दर right का हो सकता है left का हो सकता है उसके साथ आपको जो नोजिया ओमेटिंग के sensations वगरा आ सकते तो अगर माइग्रेन रहता है तो वहां भी एक बहुत अच्छी medicine है दोस्तो के अंदर अगर nervous system से related body में कहीं भी कोई बीमारी आ रही है जैसे मैं आपको example दूँ आपकी body में कोई भी तरह का paralysis या आप जिसको लकवा कहते हैं अगर ऐसे आपको disease है या symptoms आ रहे हैं तो वहां अगर आप कालिफोस यूज़ करेंगे तो बहुत अच्छे results आपको देखने जो कालिफोस है इसके best results है वो देखा गया कि 6X potency में आपको मिलते हैं तो बेटर है कि आप हमेसा कालिफोस को 6X potency में आप यूज़ कर सकते हैं दोस्तों अगर हम बात करें कौन सी कमपनी की मिलती है या कहां मिलती है या आपको होमेपेतिक stores पे मिलती है या फिर आपके न अच्छी कमनी की यूज़ करें जैसे SBL एक अच्छी कमनी है और डॉक्टर रैक्वेक को हालांकि मेरी कमनी क्लिनिक में ज्यादा यूज़ करने की कोसिस करता हूँ उसका reason कि इसकी quality जो ये mouth dissolving tablets है इसको basically कि आप मुह में रखते हो और ये medicine अपना आप घुल जाती है पानी तो dose के अंदर आपको क्या करना इसकी 4-4 tablet आपको दिन में तीन वार लेना होता है यानि चार tablet आपने सुबह एकवार ले लिया चार tablet आपने दोफेर में ले लियी 4 tablet आपने नाईट में ले लियी कुछ समय बाद जब आपको ऊच्छा लगना लगे तो आप तीन बार की जा सकता उस कमणी की जो पेकिंग होती है वो लगबग 20 ग्राम क्या एक पेकिंग आता है और उसकी कोस्ट एजॉन टुडे अगर मैं आज बात करूं तो लगबग 160 रुपीज की MRP में ये अविलेबल होती है तो ये इस तरह से अविलेबल है और दोस्तों इस मैडिसन के साथ मैं अगर बहुत से कई बार पूस्ते हैं कि सर क्या परेज रखना चाहिए तो कोई भी होमेपेटिक मैडिसन अगर आप ले रहें तो आप देखें कि एक तो उसके 30 मिनट्स पहले और बाद कुछ भी खाना पिना नहीं होता लेकिन आप पानी पी सकते हैं पान अगर आपको कोई personal question मुझसे पूसना है तो आप किस तरह से पूस सकते हैं लेकि आप जानते हैं कि मेरा regular में videos upload करता रहता हूं होमेपेटिक की medicines और बीमारियों से related तो अब अगर मान लीजिए आज आप इस वीडियो को देख रहे हैं 25th of June 2020 को और आज ही आपको कोई question पू पूछ सकते हैं दोस्तों यह जो आप मुझसे comment section में question पूछोगे इनका answer में आपको next day यानि 26 June को जो आपका सवाल episode आएगा जो कि 46 number है उसके अंदर मैं आपको answer देने की कौसिस करूँगा और वहाँ पर उस time जब मैं video suit कर रहा होता हूं तब तक जितने भी questions आई वे मेरी इकोसिस होती है कि मैं उन सब का comment section में आपको answer दे दू बहुत से questions होते हैं कही personal question होते हैं जिनका public platform पर answer देना अच्छा नहीं लगता है मैं comment section में भी answer देता हूं और इस video का बाद में कभी देख रहे हैं तो उस time का जो latest video उसके comment section में अगर आप जाके question करेंगे तो उस time में आपको answer देन इकोसिस करूँगा या कोई live clinic चल रहा होता आप उसमें भी मेरे से उसको पूछ सकते हैं दोस्तों इन सब के साथ में मैं आपको ये भी advice करूँगा कि अगर आप homeopathic field से जुड़े लेना चाहते हैं तो आप मेरे youtube channel को भी subscribe कर सकते हैं आप जानते हैं कि मेरे youtube channel पर मैं बहुत सी बिमारी के बारे में बात करता हूँ, homeopathic medicines के बारे में बात करता हूँ और अप डेट चाहते हैं तो मेरे youtube channel को आप सब्सक्राइब करें और bell icon जरूर दबा दें जिससे मैं जैसी कोई video डालूँ आपको notification मिल सकें दोस्तों उमीद करता हूँ कि आज हमने का subscribe करें और bell icon जरूर दबाएं जिससे मैं जैसी कोई video डालूँ आपको notification मिल सकें, thank you